Cut Gaya तांडव से Cut Gaya.
अरे भैया, पूरी दुनिया को मालूम चल गया कि सीन काट दिए तांडव के निर्माताओं ने जिस पे वो कंट्रोवर्सी हो रही थी। इसमें अब क्या नया है?
अरे हम सीन्स की बात नहीं कर रहे हैं भाई, हम तो ये कह रहे हैं कि कंट्रोवर्सी को अगर आप हटा भी दो तो भी ये इस पूरी सीरीज को देखने के बाद आपका इतना जबरदस्त कटता है, क्योंकि प्रॉमिस कुछ भी है। और इस कंट्रोवर्सी में यासिर भाई ये बात तो लोग कर ही नहीं रहे हैं कि हाँ। कितनी बुरी सीरीज है ये।
क्योंकि जब एक कंट्रोवर्सी खड़ी की हो जाती है ना तो सिर्फ लोग सिर्फ विवादों की बात करते हैं। असल में जो इसकी क्वालिटी है ये है क्या, जो तांडव नौ एपिसोड लंबी सीरीज लोगों को झेलनी पड़ी है, इसकी कोई बात नहीं कर रहा है क्योंकि सब चीज़ें विवादों के पीछे छिप गई हैं। लेकिन बता दो कैसा है।
पर सर कैसे बता दूं कैसा है, जब मैंने देखना शुरू किया तो saif ali khan की परफॉर्मेंस, सब लोग पहले तीन episode तक आपको लग रहा है भाई साहब बड़ा गजब चीज देख रहा हूं, पर उसके बाद जो होता है उसके बाद तो मैं सिर्फ और सिर्फ वहां पर वहां पर कंटेंट तलाश रहा हूं, अपने घर में सिर दर्द की दवाई तलाश रहा हूं। मेरा तो पूरा का पूरा टाइम सिर्फ ये तलाशने में Cut Gaya कि भाई ये हो क्या रहा है इसमें।
<laughs> हाउस ऑफ कार्ड से इसका जब trailer आया, हाउस ऑफ कार्ड से इसका कंपैरिजन कर रहे थे बॉस, या तो हाउस ऑफ कार्ड्स इनके निर्माताओं ने नहीं देखा या फिर वो ये मान के चल रहे हैं कि हिंदुस्तान में किसी ने नहीं देखा होगा।
अरे हाउस ऑफ कार्ड्स की तो बात मत करिए सर।
खैर, जैसे कि तुमने कहा तीन episode के बाद पैक ऑफ कार्ड्स की तरह ढह जाती है सीरीज।
हाउस ऑफ कार्ड्स कह रहे हैं पैक ऑफ कार्ड्स की तरह ढह जाती है सीरीज।
शुरू होती है, एक तो एक तो जिसको कहते हैं ना कि यार कुछ सटलिटी, जिसको कहते हैं सटल होना चाहिए सब चीज़ें, पॉलिटिकल सीरीज। अब अब सोचिए पहले episode में आपने देख लिया होगा तो अब स्पॉइलर नहीं है कि पहले episode में सैफ अपने पिता जो कि प्रधानमंत्री हैं देश के, उनकी उनका मर्डर कर रहे हैं, तो उनको उनको जो भी मिला के दे रहे हैं जहर, फिर वो उन उसके बाद वो ऐसे ऐसे एक्टिंग करते हैं मरने की, तो saif ali khan उनको बताते हैं कौन सा जहर था।
हाँ, ये क्या, क्योंकि मरने वाले को वो कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए ना भाई कि किस जहर से मारा, उसको पूरी नॉलेज दिया।
कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए कि उसको किस जहर से मारा गया। तो कुछ सटल नहीं है, पूरा स्पून फीड किया जा रहा है दर्शकों को। आ, बिल्कुल जितनी भी पिछले पांच साल में जो हेडलाइंस है ना, जो एसईओ फ्रेंडली,
एसईओ फ्रेंडली, आपने आपने वेबसाइट के ऊपर सुना होगा, कीवर्ड सुना होगा कि गूगल में क्या कीवर्ड्स हैं, सब कुछ टाइप किया, जो जो आता गया।
जेएनयू, किसान आंदोलन, मुस्लिम्स,
मैं तो कह रहा हूं सर बढ़िया लगता है मेरे को ऐसे स्क्रिप्ट राइटर, क्या गूगल पे सर्च करना है, क्या ट्रेंडिंग क्या है, ये है भाई डालो, ये भी डालो, जो चीज मिली उन्होंने लगातार उसको हर न्यूज हेडलाइन को डाल दिया।
इस सब के बावजूद चैन जो जो जैसा कि तुमने देखा ही है, जो जो स्ट्रक्चर खड़ा किया गया है, खाका जो खड़ा किया है इन्होंने पहले तीन episode में, राइटर इसके गौरव सोलंकी हैं, बहुत अच्छे राइटर हैं। उन्होंने अनुभव सिन्हा की फिल्म थी आर्टिकल 15, आयुष्मान वाली, बहुत कमाल की, it was also political film, बहुत कमाल की लिखी थी।
हम्म बिल्कुल कमाल की राइटिंग थी।
मुझे पता नहीं यहाँ नहीं नहीं ऐसा बिल्कुल नहीं है।
तो ऐसा नहीं है कि वो कर नहीं सकते।
और वो पहले तीन में जब वो कैरेक्टर्स एस्टैब्लिश होते हैं वो बहुत कमाल के हैं कि जो जो लगता है कि आप कोई बहुत बड़ी पॉलिटिकल सीरीज आगे देखने वाले हो और आपका ध्यान, लेकिन उसके बाद जब गिरना शुरू होती है, उसकी वजह कोई भी हो, चाहे वो डायरेक्शन हो या स्क्रिप्ट राइटर या जो भी हो, इतने बड़े बड़े एक्टर्स हैं, एक्टर्स में कोई प्रॉब्लम नहीं है। saif ali khan आपके पास है, डिम्पल कपाड़िया is outstanding,
Dimple Kapadia इतनी अच्छी लग रही हैं, जीशान अयूब मुझे फिर भी थोड़े से हल्के लग रहे हैं, लेकिन बाकी जितने भी जो मत...
but Zeeshan Ayyub का बहुत मजबूत रोल है। Actually actually this series belongs to Zeeshan Ayyub more than Saif Ali Khan.
पर सर मुझे तो लगता है कि यहां पर डायरेक्टर ने जिस तरीके से काट दिया इन एक्टर्स का भी, मैं तो ये कहूंगा क्योंकि Amazon prime पर यह सीरीज आई है और अमेजॉन पर ही इससे पहले एक पॉलिटिकल ड्रामा और आ चुका है, पाताल लोक।
पाताल लोक। पाताल लोक बहुत कमाल का था, सटल था और उसमें अपनी लेयर्स थी, इसमें बिल्कुल लेयर्स नहीं है। खैर वो हम वो हम माफ़ी कर सकते हैं क्योंकि मसाला बहुत फिल्मी है।
वो पर इतना फिल्मी हर चीज को स्पून फीड किया गया है यहाँ पर, हर चीज जो आपको दिखाई जाएगी यहाँ पर तांडव में आपको लगेगा ही नहीं कि आपकी इंटेलिजेंस पर कोई कुछ नहीं वो रखा गया है। आपको इतना फिल्मी बनाकर हर चीज पेश की गई है कि आप कहोगे कि यार मैं तो सोच रहा था कि कुछ रियलिस्टिक सी चीज मिलेगी, ये तो बिल्कुल ही बिल्कुल मसाला मिल रहा है।
This is Prakash Prakash Jha meets Abbas Mustan है बेसिकली, है ना, क्योंकि ट्विस्ट ट्विस्ट भी हैं, लेकिन लेकिन स्टार्स जितने भी हैं उनका बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है।
हाँ बिल्कुल।
खास तौर पे मुझे Dimple Kapadia was a revelation और उसके अलावा sunil grover गुत्थी बने हुए थे, उन्होंने तो कमाल कर दिया, मुझे बहुत अच्छे लगे हैं। और मुझे लगता है उन, उनका ग्राफ देख के मुझे लग रहा है कि वो सेकेंड सीजन जब भी आएगा और हमें उम्मीदें आए और इससे बेहतर हो और उसमें विवाद ना खड़ा हो।
sunil grover आउटस्टैंडिंग। मेरे को प्रॉब्लम यह है कि आप क्या जानबूझकर ऐसे विवाद खड़े कर रहे हो क्योंकि आपको पता है कि आपका कंटेंट हल्का है।
नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता विवाद, मुझे लगता है विवाद होनी नहीं चाहिए। ये एक फिक्शनल, जब वो शुरू में डिस्क्लेमर दे रहे हैं that this is a fictional story, तो मुझे लगता नहीं हम लोग आहत क्यों हो जाते हैं, ये एक अलग मुद्दे पे आ गए हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता हमें बिल्कुल आहत होना चाहिए।
हाँ ये एक अलग मुद्दे पर आ गए।
एक
नहीं सर, मुझे तो लगता है कि आहत होना चाहिए। नौ नौ episode की पूरी सीरीज दिखा रहे हो और नौ episode तक देखने के बाद आपको लग रहा है हाँ क्वालिटी पे आहत हूं मैं, बिल्कुल क्वालिटी।
हाँ वो ठीक है, आप उस क्वालिटी पे आहत हो सकते हो, लेकिन आप क्वालिटी पे आहत हो तो क्वालिटी पे Cut Gaya हमारा। लेकिन लेकिन मैं इसके सख्त खिलाफ हूँ कि जो इन्होंने सीन काटे, मुझे नहीं लगता इस सीन काटने की ज़रूरत थी।
सीन काटने की जरूरत नहीं थी, पर उन सीन्स के साथ भी कुछ बहुत ज्यादा कुछ बड़ा नैरेटिव बन नहीं पाया।
हाँ कुछ ऐसा था नहीं, वो सीन से कुछ बन नहीं रहा था, लेकिन वो उनका राइट है जो सीन वो दिखाना चाहते हैं, लेकिन यार थोड़ा बेहतर बनाना सीजन टू। अब सब लोगों ने देख लिया, मैं आपको कहानी क्या बताऊं,
कहानी तो बताने की जरूरत नहीं है, पर फिर भी सर हम ये तो बता सकते हैं कि what works for Tandav, थोड़ा बहुत, क्योंकि एक्टिंग मेरे ख्याल से कमाल है। saif ali khan भी saif ali khan जैसे लग रहे हैं।
सब किया। देखो देखो जितने नाम मुझे याद है,
saif ali khan वैसे गरीब नहीं लग सकते, ये मुझे लगता है। saif ali khan हमेशा अमीर ही लगेंगे।
नहीं अमीर रोल है saif ali khan, इसमें इतनी सिंगल मॉल्ट पी रहे हैं, मुझे लगता है कि जितने सीन हैं वो विस्की के ग्लास के साथ ही नजर आए।
पर सिनेमेटोग्राफी भी बहुत जबरदस्त है, वो विस्की का ग्लास भी बहुत बढ़िया लग रहा है मेरे को।
बहुत बढ़िया, एकदम क्रिस्टल वाला ग्लास होता है वो। तो Saif Ali Khan is very good, Dimple is very good, Sunil Grover,
sunil grover is outstanding.
हाँ sunil grover is very good, उनका रोल बहुत इंट्रीगिंग है। gauahar khan भी है, उनका भी अच्छा रोल है। कुमुद मिश्रा हैं, बहुत अच्छे सीनियर नेता के रोल में। हमारे रामाधीर सिंह, हिमांशु धुलिया, मतलब वो पहले episode में वो चले जाते हैं, लेकिन वो पहले episode में अपनी छाप छोड़ जाते हैं, है ना।
Tigmanshu Dhulia है, अपनी छाप छोड़ जाते हैं,
डीनो मोरिया, आप सोच नहीं सकते कि डीनो मोरिया भी एक्टिंग करते हैं, लेकिन डीनो मोरिया भी बड़े अच्छे, बड़े हैंडसम लग रहे हैं।
प्रोफेसर बनाया गया उनको, ऐसे थोड़ी।
बड़ा प्रोफेसर बनाया गया उसमें, उनके भी एक डायलॉग पे विवाद, सोचिए डीनो मोरिया तक के डायलॉग पे विवाद हो गया।
लेकिन पर मैं ये कह रहा हूं कि इतनी अच्छी एक्टिंग कास्ट थी आपके पास, आपके पास अच्छा खासा पैसा था, फिर ये जो डायरेक्टर थे इन्होंने वो जो एक था टाइगर वाला, वो जो फिल्मी पना जो डाला यहाँ पर, मेरे ख्याल से वो ढंग से जेल नहीं कर पाया। और वही इस पूरी सीरीज की प्रॉब्लम है कि नौ episode देखते देखते आप झिल जाते हो कि यार मैं मसाला देखने नहीं।
यार मुझे, हम लोग ये बात कर रहे थे चैन, ये इंपॉर्टेंट बात है कि ये नौ episode चूंकि एक वेस्ट का चला आ रहा है, नौ या दस episode या आठ episode बनाने हैं, which means कि पाँच से छः घंटे की एक फ़िल्म बना ली। यार ढाई घंटे की फ़िल्म तो बनती नहीं है अच्छी।
ढाई घंटे तक तो हम झेल नहीं पाते आपकी क्रिएटिविटी को, ये नौ episode के
ये हमारी एक रिक्वेस्ट है आप सब लोगों से कि अगर चार episode में कहानी खत्म हो रही तो चार episode बना दीजिए, क्या फ़र्क पड़ता है? सीज़न थ्री में फिर चार ले आइएगा, है ना?
इससे पहले हॉटस्टार वालों ने भी ये किया था, क्रिमिनल जस्टिस का जब सीजन टू लेकर आए तो उसको भी इतना लंबा खींच दिया। भाई अगर आपके पास कहानी छोटी है, ज्यादा बड़ा आपके पास कैनवस नहीं है, बहुत ज्यादा आपका प्लॉट बिखरा हुआ नहीं है, आप उसको जितना जल्दी खत्म कर दोगे उतना ज्यादा इंपैक्ट आएगा।
उतना बढ़िया इम्पैक्टफुल होगा, लेकिन I think कुछ फाइनेंशियल चीज़ें रहती होंगी यार जो हम लोगों को पता नहीं है, लेकिन हम लोगों को इतना पता है कि तांडव में विवाद नहीं होता तो इसी की बात होती कि कितना बड़ा कटा है।
मैं तो ये कह रहा हूं कि सर विवाद के साथ भी एक्चुअली जो कटा है वो ऑडियंस का ही कटा है। और मेरी मेरी बस गुजारिश है इतने अच्छे मजे हुए कलाकारों से कि यार थोड़ा सा स्टोरी पर भी थोड़ा सा जोर देना चाहिए। पर स्टार्स तो बताओ कि स्टार कितने दोगे तांडव को आप?
यार तांडव को भी मैं 2.5 स्टार्स ही दूंगा। इससे ये एवरेज सीरीज से ऊपर जब तक नहीं उठेगी, जब तक Paatal Lok was an outstanding series हमारी नज़र में, हमने उस उस वक्त चर्चा भी इसकी बहुत हुई थी, लेकिन तांडव है यार, ये बड़ी एवरेज है कि कुछ लोगों को बहुत पसंद भी आ रही है कि बहुत मसाला है, लेकिन वो मसाला तो ठीक है अपनी जगह, इतने बड़े बड़े स्टार्स को लेके कुछ बहुत बड़ा क्रिएट होना चाहिए था।
हाँ तो ढाई
एक पूरा प्लेइंग फील्ड थी आपके साथ, पॉलिटिकल सीरीज बनती नहीं है इंडिया में, एक मौका मिला था, सारे इश्यूज भी थे जो कहानी के ज्वलंत मुद्दे थे सारे, उन ज्वलंत मुद्दों के साथ बड़ा ही फिल्मी और बड़ा ही क्लीशेड बना है। प्रकाश झा की फिल्मों से बहुत आगे नहीं बढ़ पाती है तांडव।
तो चलिए, अगर आपके पास टाइम है तो आप तांडव देख सकते हैं, आप तांडव कर सकते हैं, जो भी कुछ करना है आप करिए, लेकिन मेरे हिसाब से मुझे लगता है करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत इस पूरी सीरीज के मेकर्स को है,
और uncut देखते रहिए, Cut Gaya भी देखते रहिए।
क्योंकि अगर सीरीज खराब होगी तो हमारा जो मेन मोटिव है वो ये है कि कम से कम रिव्यूज तो इंटरेस्टिंग।
Review so interesting.